घर में मेरे आई थी भाभी और मेरे पास कोई ऐसा नाश्ता भी नहीं था, तो मुझे उनका नाश्ता ज़रूर कराना था। तो मैंने क्या किया कि घर में से मैंने आटा लिया, gehun ka aata, और गेहूं के आटे से मैंने फटाफट ये नाश्ता बनाया। तो भाभी खा कर बोल रही थी कि कैसे बनाया ये नाश्ता, मुझे और भी बना के दो और मुझे इसका तरीका भी बताए कि किस तरह ये बनता है। तो दोस्तों ये खस्ता और क्रिस्पी नाश्ता बनकर तैयार होता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्ट और स्वादिष्ट होता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और साइड वाली घंटी भी ज़रूर दबा दें। और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं, आईडी फॉलो, वीडियो लाइक और दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों वीडियो पे बने रहिएगा और वीडियो को स्किप मत करना। अगर आप पूरी वीडियो देखते हैं तो आपको अच्छी से जानकारी होगी। तो दोस्तों चले चलते हैं और वीडियो शुरू कर लेते हैं। मैंने यहाँ सबसे पहले एक कटोरी आटा लिया और इसको छान लिया है। और अब यहाँ पर मैंने लिया है लहसुन, अदरक और दो मिर्ची डाली है, इसमें पीस कर बारीक करके इसमें डाल देंगे। और अब यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा chat masala. चाट मसाले से और इस चटनी से हमारे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अब डालेंगे Aadhi chammach ajwain. अजवाइन को थोड़ा सा इस तरह से मैश करके डालें। यहाँ पर डालेंगे नमक, Namak Swad anusar डालें। और अब यहाँ पर हरा धनिया डालेंगे और इसमें ही डालेंगे थोड़ा सा palak. अगर आप इस तरह से इनमें सब चीज़ें डालेंगे तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट ये बनने वाला। इसे यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा मिक्स करने के बाद यहाँ पर डालेंगे तेल। तेल आप यहाँ रिफाइंड या फिर घी भी डाल सकते हैं, देसी तेल भी डाल सकते हैं। इसे भी मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अच्छे से इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और एक रोटी पकाने के जैसा हम इसमें एक अच्छा सा डो बना लेंगे। जैसे डो की हम रोटी बनाते हैं बिल्कुल ठीक उसी तरह। अब मैंने ये अच्छा सा एक सॉफ्ट करके डो लगा लिया है, जिस तरह हम जैसे डो की रोटी बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह, और इतना ही सॉफ्ट बनाकर हमने तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर हम ढक देंगे एक कपड़ा ताकि इसमें हवा न लगे। और अब इसे हम यहाँ पर रेस्ट दे दिया है पाँच मिनट के लिए। और पाँच मिनट में आप इसे देख सकते हैं अच्छे से सॉफ्ट हो यानी मुलायम हो चुका है। अब इसके हम यहाँ पर सारे के पेड़े बना लेंगे। इस तरह से पेड़े हमें सबके बना लेने हैं। और अब हम इसे बेलन से यहाँ पर इसे अच्छे से बेल लेंगे, एक बड़ी सी रोटी बना लेंगे इसकी। अगर आपके पास ऐसा स्लेब नहीं है तो आप चकले के ऊपर रख कर इसे बेलें। अब जैसे हमने ये रोटी बेल ली है तो इसके हम यहाँ पर लंबे लंबे साइज में इसके कट कर लेंगे।
अब यहाँ पर हम इस पे तेल लगा लेंगे। आप चाहे कट करने से पहले भी इस पे तेल लगा सकते हैं। अब हमने इस पे अच्छे से सारे पे तेल लगाकर इस तरह से हम इसका फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने का तरीका बहुत ही आसान है, इसमें कोई झंझट नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। इस तरह से मैं इसके सारे के इसी तरह फोल्ड कर लूँगी और इस तरह से मैं इसे थोड़ा सा चपटा कर लूँगी। अब इस पे यहाँ पर सूखा आटा डालेंगे और इसे यहाँ से हल्का हल्का सा बेलन से बेल लेंगे, बिल्कुल एकदम हल्के हाथों से, ताकि जो इसमें लहर है ये लहर बिल्कुल भी चिपके ना और बहुत ही अच्छी तरीके से लहर बन जाए इसमें। अब आप देख सकते हैं इसकी लहरें कितनी अच्छी तरीके से दिख रही है। मैं इसी तरह से आपको दो तरह का नाश्ता बनाकर दिखाऊंगी। अब यहाँ भी हमने इस रोटी को बेल कर इस पे तेल लगा लिया, इसे इस तरह से बिना कट किए इस तरह फोल्ड कर लेंगे। और हम इसे फोल्ड करने के बाद दूसरी रोटी रखेंगे, दूसरी रोटी पे भी हम इसे इसी तरह फोल्ड कर लेंगे। हम ये दूसरे तरीके से दूसरा नाश्ता बनाकर दिखा रहे हैं। ये भी हमने अच्छे से इसी के ऊपर फोल्ड कर लिया है। और अब इसके छोटे-छोटे पीस में हम कट कर लेंगे इस तरह से। और आप इसे इस तरह से बीच में से दबाकर इस तरह का भी नाश्ता बना सकते हैं, लेकिन मैं ऐसा नाश्ता नहीं बना पाऊंगी, आपको बता रही हूँ, क्योंकि मैं ऐसा नहीं बनाना चाहती हूँ। तो मैं इस तरह से बनाऊंगी कि इस तरह से इसे आड़ा रखेंगे और इसे ऊपर से इस तरह दबा देंगे। और ये बहुत ही आसान है बनाना, बीच में से दबाए, बराबर साइड से ना दबाए। मैं सारे को इसी तरह बना लेती हूँ। अब मैंने सारा नाश्ता इसी तरह बना लिया और आप इसकी लहर देख सकते हैं कितनी अलग-अलग दिखाई दे रही है। अब यहाँ पर चूल्हे पर तेल रखा कढ़ाई में और ये अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसको हम यहाँ पर फ्राई कर लेंगे। इतना ही डालें जितना अपनी कढ़ाई में आ जाए। मैंने यहाँ पर तीन ही डाली है क्योंकि इससे ज़्यादा नहीं आएगी। तो सबसे पहले हम ये इस तरह की जो हमने परतदार जो हमने ये बनाई थी पूरी, हम सबसे पहले ये इनको फ्राई कर लेते हैं। इन्हें यहाँ पर अलट पलटते रहेंगे और जब तक इन्हें हम फ्राई करेंगे जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी खस्ता ना हो जाए, यानी एकदम कुरकुरी ना बन जाए। अब आप देख सकते हैं खस्ता कुरकुरी हो चुकी है। और अगर आप चाहें तो इन्हें थोड़ा सा सॉफ्ट यानी मुलायम भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर गैस को बिल्कुल स्लो किया है और स्लो ही गैस पर हम इसको फ्राई कर रहे हैं। आप इसका लुक देख सकते हैं क्या प्यारा आया है। मैं सबको इसी तरह बाहर निकाल लूँगी और इन्हें फ्राई कर लूँगी।
देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं इनकी अलग-अलग लहर चमक रही है, क्या प्यारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो अब हम इनको भी यहाँ पर जो दूसरे वाला जो नाश्ता हमने बनाया है इसको भी अच्छे से यहाँ पर तेल में डालेंगे और इनको भी फ्राई कर लेंगे। इनको भी हम फ्राई करेंगे बिल्कुल स्लो गैस पर, इसमें हाई फ्लेम नहीं करना है, नहीं तो ऊपर से ये कुरकुरी खस्ता बन जाएगी और अंदर से ये बिल्कुल एकदम मुलायम रह जाएगी। तो हमें ये मुलायम नहीं रखना है, इसी तरह से हमें इनको खस्ता बनानी है। अब आप देख सकते हैं इसकी अलग-अलग लहर चमक रही है और क्या प्यारा कलर इनमें भी आ चुका है। तो मैं सारी को इसी तरह बना लूँगी, यानी इसको फ्राई कर लूँगी। लीजिए, मैंने सबको फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पर रखेंगे हरी मिर्ची और टमाटर की चटनी, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और आप इसे देख सकते हैं कितनी बेहतरीन, कितनी खस्ता और कुरकुरी बनकर तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो चलते हैं, मिलते हैं अगली कोई नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बनाते रहिए और खाते रहिए। और दोस्तों, इतनी मेहनत की है तो एक लाइक सब्सक्राइब तो बनता है ना। और फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो लाइक और आईडी फॉलो ज़रूर करें और दोस्तों में भी शेयर करें। तो दोस्तों, इसी तरह की रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं। और ये चटनी जो है ना, ये चटनी भी बड़ी टेस्टी और स्वादिष्ट है। एक बार बनाएंगे, यकीन मानिए बार बार खाने का मन करेगा। Bye, take care.